Hello everyone, welcome to the Annapurna Rasoi. आज हम बनाने जा रहे हैं अरबी के पकौड़े बिल्कुल नए स्टाइल से। इसको बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए यहाँ पे हमने घुइयां के पत्ते ले लिए थे। हमें इक्वल साइज़ के घुइयां के पत्ते लेने हैं, तभी हम उनके सेट लगाकर इसको बनाएंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे हमने मीडियम साइज़ का घुइयां का पत्ता ले लिया है और ऊपर से हमें इसके ये जो डंटी टाइप का होता है वो हमें हटा देना है और इसको हम थोड़ा सा फ्लैट करने के लिए इसे बेल देंगे एक बार। तो इसी तरीके से हमें सारे पत्तों का ये ऊपर से हटा के हमें इसे फ्लैट बेल लेना है, ताकि हमें जो पकौड़ियाँ बनानी है उसे बनाने में कोई भी डिफ़िकल्टी ना आए। तो ये देखिए, इसी तरीके से हमने सारे बेल के तैयार कर लिए हैं। तो अब चलिए इसको बनाने के लिए हम घोल तैयार करते हैं। तो इसके लिए हमने एक बाउल ले लिया है और यहाँ पर हमने एक कप बेसन ले लिया है। ये हमने यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल दिया है एक चम्मच, एक चम्मच हमने यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हमने यहाँ पे जीरा पाउडर, ये एक चम्मच हमने यहाँ पे अमचूर पाउडर और ये हमने यहाँ पे अजवाइन ले ली है क्रश करके और ये हमने यहाँ पे थोड़ा सा हींग डाल दिया है। ये नमक डाल दिया है यहाँ पे स्वादानुसार और यहाँ पे हमने खड़ा जीरा डाल दिया है। लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे, एक चम्मच हमने लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया है और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे अब हम पानी की मदद से इस मिक्सचर को तैयार करेंगे। तो ये देखिए, थोड़ा-थोड़ा पानी करके डालेंगे और एक अच्छा सा घोल तैयार करेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इस मिक्सचर को तैयार करना था। थोड़ा सा पानी हम और डालेंगे और पूरा मिक्सचर तैयार करने में हमें लगभग एक कप पानी लग गया है। तो ये देखिए, हमारा मिक्सचर जो है वो अब बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो इसको अब हम तैयार कर लिया है। तो अब यहाँ पे हमने एक छलनी ले ली है और इसको अब हम अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे चारों तरफ से। अच्छे से आपको घी लगा देना है। और यहाँ पर एक भगोने में हमने पानी चढ़ा दिया है गैस पे और वो पानी गर्म हो रहा है। जब पानी उबलने लगेगा उसी में हमें इसे बना के रखना है। अब एक पत्ता हमने यहाँ पे ले लिया है जो हमने अच्छे से बेल के रखे हुए थे और इस पे अब हम मिक्सचर को अच्छे से स्प्रेड करेंगे। आपको ये ध्यान देना है कि मिक्सचर जो है वो बहुत ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए, कंसिस्टेंसी बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल रखनी है, वरना आप इस पे अच्छे से स्प्रेड नहीं कर पाएंगे।
यहाँ पे हमने लगा दिया है और अब हम हाथ की मदद से अच्छे से इस पर स्प्रेड कर लेंगे। तो ये देखिए, और यहाँ पे हमने दूसरा पत्ता अभी रख दिया है। तो जो बीच वाला पत्ता रखा है वो हमने बड़े वाले से, यानी फर्स्ट वाले से थोड़ा सा छोटा लिया है और इस पे भी अब हम लगा देंगे। तो पत्तों को आपको कैसे रखना है ये भी आप ध्यान से देख सकते हैं। और इस पे भी अब हम हाथ की मदद से चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। ये उड़द की दाल से भी बनाए जाते हैं, वो भी बहुत टेस्टी लगते हैं। पर इस तरीके से आप अगर इंस्टेंट आपका मन है कि आप अरबी के पकौड़े खाना चाहते हैं तो आप इसे झटपट से बना सकते हैं बिना दाल को भिगोए हुए बेसन से। और यहाँ पे हमने ये तीसरा भी पत्ता रख दिया है और इसके ऊपर भी हम अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। तो ये देखिए कितने अच्छे से हमने यहाँ पे लगा दिया है और बिल्कुल इसी तरीके से आपको लगाना है। और अब हम इसका रोल बनाएंगे। तो बिल्कुल ध्यान से देखना है आपको कि हम इसका रोल कैसे बनाएंगे। पहले हम एक साइड से इसे फोल्ड करेंगे, फिर हम इधर राइट साइड से भी इसे ऐसे ही फोल्ड कर देंगे, फिर नीचे से भी ऐसे फोल्ड करना है और ऊपर से भी हमें ऐसा पतला फोल्ड करना है। और अब हम इसे पूरा इसे रोल कर देंगे। तो बहुत आराम से इसे आपको अच्छे से फोल्ड कर देना है। तो इसी तरीके से हमें सारे बना लेने हैं। तो ये देखिए हमने इस तरीके से तीन रोल बना के तैयार कर लिए हैं। यहाँ पे पानी जो है वो अब बॉयल होने लग गया है। तो हमने जो चलनी ग्रीस करके रखी हुई थी घी से, उस पर अब हम यहाँ पे जो हमने रोल बना के तैयार किए हैं वो हम इस पर रख देंगे और इसे हम ढक के रख देंगे। मीडियम फ्लेम पे आपको इसे ढक के रख देना है। तो ये लगभग हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसको रख देंगे। और यहाँ पे ये जो हमारे पत्ते बच गए थे, साइज़ में बहुत ही ज़्यादा छोटे थे, उनका हमने यहाँ पे दूसरा यूज़ कर लिया। ये हमारा इतना सा मिक्सचर जो है वो बच गया था और उन पत्तों को हमने यहाँ पे कट कर लिया है और इस मिक्सचर को हम उसमें यूज़ कर लेंगे। तो इसकी भी हम पकौड़ियाँ बनाएंगे। ये दूसरी तरीके से बनेंगी, इसमें हम कोई भी रोल नहीं बनाएंगे, इन्हें हम डायरेक्ट फ्राई करेंगे। तो बचे हुए मिक्सचर को अगर आपके पास भी पत्ते बचे हैं और रोल वाला अरबी के पकौड़े बनाने के लायक नहीं है तो उसे आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, ये भी उतने ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो पूरे पंद्रह मिनट हो चुके हैं और ये देखिए हमारे जो रोल थे वो हमने निकाल लिए थे और इसको हमने दस मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख दिया है। आपको ये ध्यान देना है कि आपको तुरंत जो ये रोल है वो कट नहीं करने हैं, आपको लगभग दस से पंद्रह मिनट के लिए इसे ठंडा, अच्छे से ठंडा होने के लिए रख देना है। इसे तभी हम फ्राई करेंगे, वरना ये खुलने लगते हैं।
तो सारे रोल को आप मीडियम साइज़ में ऐसे जो भी शेप आप चाहते हैं, छोटा बड़ा, आप उसके अकॉर्डिंग कट कर सकते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे हमने इसे ऐसे कट कर लिया था। गैस पर हमने कढ़ाई पहले से चढ़ा दी थी और ऑयल हमने गरम कर लिया था। इसमें अब हम अरबी के जो हमारे पकौड़ियाँ हैं इसे तल लेंगे। आपको मीडियम फ्लेम इस पे इसे फ्राई करना है और ज़्यादा फ्लेम पे नहीं करना है, वरना ये बहुत ही जल्दी रेड हो जाते हैं और अंदर से अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो पाते हैं। तो आपको फ्लेम जो है वो मीडियम ही रखना है। और ये देखिए, इसे चारों तरफ से अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो ये देखिए, हमने इसे फ्राई करके निकाल लिया है और ये कितने ज़्यादा टेस्टी दिख रहे हैं। तो इसको बनाना बहुत ही इजी था, तो आप भी इसे बनाइए, खाइए और अगर आपको पसंद आता है तो हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। ये देखिए कितना क्रिस्पी बना है, तो आप इसे चटनी के साथ एंजॉय करिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और ये देखिए, जो हमने बचे हुए पत्तों से पकौड़ियाँ बनाई थी वो भी पकौड़ियाँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तैयार हुई हैं। तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें।